नमस्कार दोस्तो एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत आज कल के जो टाइम है आज कल का जो दौर है इसमें हमें जो है लगू उद्योग या जो उद्योग है इसके सेक्टर में बढ़ना काफी फायदे मन्द हो रहा है क्योंकि अगर आप IT फिल्ड या आजर किसी भी फिल करते हैं तो वहाँ पर आज के टाइम में नौकरी की जबरजस्त प्राब्लम होने वाली है लेकिन अगर आपको कुछ ऐसा ओप्शन दे दिया जाए जिस ओप्शन के थूरूर ना सिर्फ आप जो है अपनी फैमली का बलकि आप अपने आस पास के लोगों को लाइफ में एक उमीद की किरण जगा दें तो यह आपके लिए कितना बहतरी होगा तो दोस्तो इस वीडियो में मैं इसी के बारे में बात करूंगा अगे बढ़ने से पहले मैं आपसे करूंगा एक छोटा सा जाएगा और आप जो है इस तरह के तमाम आईडिया से अपडेट रह सकेंगे साथ ही साथ अगर आपको कभी भी इस तरह की चीज़ों की आवशकता है तो आप हमें direct mail कर सकते हैं direct call कर सकते हैं और इस comment box में लिख के हमें inform कर सकते हैं तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं इसक कुछ ऐसे wholesalers के पास जाएं और उनसे request करें कि आपके पास इस तरह के products जो है वो बनने वाले हैं या बन रहे हैं तो उसको आप किस तरह से purchase या sell करोगे यह कि वो बंदा export होना चाहिए educated होना चाहिए ऐसी कोई requirement नहीं है आप जो है किसी भी अस्तर पे हैं तो इस machine को के साथ जो है अपने business को शुरू कर सकते हैं तो दोसों आप- अ कर नहीं हमिए भी झादसससस कर्सक्भाराती है मैर आप आप आज मैं आपको इस वीडियो में यह प्टाने जा रहा हूं कि आप साड़े पांच लाक् प्रे में कैसे अच्छा खासा बिजनस कर सकते हैं सबसे पहले मैं आपको इस वीडियो में कापी के बिजनस के बाल में मतने जारहा हूं कापी के बिजनस को स्टार्ट करने के लिए आपको तीन मशीनों की जरूरत है पहली मशीन का नाम है स्टिचिंग मशीन मोटराइज दूसरी मशीन का नाम है नोटबुक एज स्केरिंग मशीन फुली हड्रॉलिक और तीसरी मशीन का नाम है नोटबुक सेमी आटोमेटिक पेपर काटिंग मशीन दोस्तों आप इन मशीनों की वीडियो लास्ट पर देख सकते हैं आप यह मशीने नीचे दिये गए नमबर पर फोन करके और्टर कर सकते हैं यह मशीने पांच किलो वाट का लोड लेती हैं यह मशीनों को आप गर के कुनेक्शन यानि की सिंगल फेस कुनेक्शन पर भी चला सकते हैं यह दिन में 10 से 15,000 कॉपी दिन में बना देती हैं यह मशीनों को चिनाने के लिए आपको तीन वर्कर की जुरूत है कापी यूनिट को स्टार्ट करने के लिए आपको डाइसो स्केर फूट जगह की जुरूरत है दोस्तों नोटबुक कापी बनाने का बिजनस आपको एक नई तरक्की की राह पर ले जाएगा क्यूंकि नोटबुक एक ऐसी चीज है जिसकी बिक्री कभी भी कम नहीं हो सकती और नोटबुक कापी को बनाने में आपको 20-30% का मार्जिन मिल जाता है आप एम मशीनों पर काम करके आप प्लास्मेट जैसी कापी बना सकते हैं जिससे की आपकी कापी की क्वालिटी बहुत अच्छी हो जाएगी दोस्तो कर दोस्तो कर दोस्तो अगर आपका बजट ज्यादा है यानि कि स्टिचिंग मशीन मोटराइज की जगा नोटबुक पिनिंग और फोल्डिंग मशीन लगा सकते हैं और नोटबुक सेमी आटोमेटिक पेपर काटिंग मशीन की जगे फुली हड्रॉलिक आटोमेटिक पेपर काटिंग मशीन लगा सकते हैं जिससे की आपकी प्रोडक्शन पंद्रह से बीस हजाद कापी दिन में हो जाएगी दोस्तों अगर आपका बजट कम है तो आप स्टिचिंग मशीन मोटराइज की जगें स्टिचिंग मशीन फुट ऑपरेटिड भी लगा सकते हैं और सेमी आटोमेटिक पेपर कटिंग मशीन इस जगें नोटबुक एंड पेपर कटिंग मशीन भी लगा सकते हैं पर साधे चार लाग पल प्लांट से आपकी प्रोडक्शन आज से बारह हजार हो जाएगी टोटल कोस्ट आपको लाएगा एक केजी प्रोडक्शन करने में 68 रुपिया जिसमें 56 रुपिया का पेपर होगा चार रुपिया का लेवर खर्च और एलेक्रिसिटी और 8 रुपिया आपका जो है उपर का जो फॉर्माद आता है गता जिसको बोलते हैं वो में 68 रुपिया या जिसका सेलिंग प्रैस होल। में 55 रुपिया फिरि याज़र आप सेल क्लिक्श और और आप जो है उस मशीन से जोड़ा होगा मशीन से इसका प्राइस चागे फांस लागे उसका जुआ है उससे आप पटांस केजी परावर प्रोडक्चन कर सकते हैं आराम से उस्ते की 30 kb होता है ये की माल लेकित हैं पटांस केजी आप एक लेक्ट गनता रहें तो तोटल कॉड़क्त सागर काम करेंगे, तो लागो 400 पेजी एक ता में बठास्त होता, तो गांधन आग ता में 400 पेजी होगा, तो टोलो प्रॉफित आज ता में कि पर्पीना हो गाहिए, आज ता अलाग हो डिनियुज़ कर सकते हैं, और आप इस तरह से दिम क्या क्वार् है कि आपको वीडियो पसंद आई हो तो कमेंट शेयर लाइक और सब्सक्राइब करना मत बूलना दन्यवाद